बारिश की सीज़न में बनाइए दोस्तों ये कॉर्न पालक के क्रिस्पी और kurkure पकौड़े, जो ऊपर से तो आपको क्रिस्पी लगेंगे लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट और थोड़े से स्वीट रहेंगे। देखिए अंदर का मटेरियल्स भी ऐसे फ्राई होकर तैयार होगा। एक बार थोड़े से अलग तरीके से कॉर्न पकौड़ा बनाइए। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए दो भुट्टे मैंने उसके दाने निकाल लिए, उसको बॉईल कर लिया है और आधा बंच पालक ले लिया है। थोड़ा सा हमने taza dhaniya लिया है, 10 से 12 लहसुन चॉप किया है, एक इंच अदरक को बारीक चॉप कर लिया है। सबसे पहले मिक्सचर में पालक और धनिया डाल के उसको अच्छे से फाइन पेस्ट बनाना है और पीसने के लिए दो से तीन चम्मच आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक बाउल में कॉर्न निकालेंगे, उसमें हम पालक की प्योरी, पालक की पेस्ट डाल देंगे। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। मिक्स करने के बाद उसमें अदरक और लहसुन चॉप किया हुआ ऐड कर देंगे। चाहे तो आप कोई एक चीज़ स्किप कर सकते हैं। इसमें एक चम्मच हम काला नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा chat masala डालेंगे, एक चम्मच धनिया और ज़ीरा का पाउडर ऐड करेंगे। चाहे तो आप लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच लगभग 100 ग्राम के करीब हमने बेसन लिया है, ये बेसन इसमें डाल देंगे और कम पड़े तो और डालेंगे। एक बड़ा चम्मच हम चावल का आटा, राइस फ्लोर भी डालेंगे और आधा चम्मच हम नमक डालेंगे। और नमक आप आपके स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करें। इन चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। और यहाँ थोड़ा सा बेसन कम है तो मैं थोड़ा और ऐड कर रहा हूँ, थोड़ा और ऐड कर रहे हैं। ऐड करने के बाद एकदम बारीक चॉप की हुई एक हरी मिर्च इसमें ऐड करनी है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इन चीज़ों को साइड में करके यहाँ एक कढ़ाई में तेल मैंने बहुत अच्छा खासा गर्म कर लिया है। फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू स्लो कर देना है, बल्कि जितना स्लो रखेंगे उतना अच्छा है, क्योंकि ये पॉपकॉर्न की प्रजाति है। बहुत हाई फ्लेम पे पॉपकॉर्न फटने लगेंगे, कॉर्न जैसे अंदर जाएंगे फटना शुरू हो जाएंगे। तो एक बार अच्छा गर्म करके इसको मीडियम टू स्लो करें और एक साथ ज़्यादा पकौड़े फ्राई ना करें। 10 से 12, 12 से 15 या तो जितने आराम से आ सकते हैं उतने पकौड़े एक ही साथ में डालें। चाहे तो चम्मच की मदद ले, चाहे हाथों से इसमें ऐड करते जाएं। और 3-4 मिनट इसको कुछ छेड़ना नहीं है। 3-4 मिनट के बाद इसकी थोड़ी सी अल्टा, थोड़ी सी अल्टी पल्टी कर ले, थोड़ा सा चला ले।
और यहाँ पे हमारे पकौड़े आठ से दस मिनट के बाद बन के तैयार है दोस्तों, उसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। एकदम लजीज और टेस्टी पकौड़े बनेंगे। अगर आपने ये पकौड़े इस स्टाइल से बनाए हैं तो दस लोग आपको पूछेंगे कैसे बनाए और लोग तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं अलग से। और इसको हरी चटनी और टमाटर टमाटो सॉस के साथ सर्व करें दोस्तों। रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तैयार है कौन और देखिए अंदर का मटेरियल्स फ्राई होने के बाद अंदर से कैसा लगता है। तो दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करें।